हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं अर्चना और आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। और आज मैं बनाने जा रही हूं gajar ka halwa, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। जिसके लिए यहाँ पे मैं ली हूँ गाजर, और गाजर को मैं घीस के रख ली हूँ। और ये गाजर करीब एक के जी होगा। और ये मैं दूध ली हूँ, और दूध भी डेढ़ लीटर था, जिसे मैं गाढ़ा करके रख ली हूँ ताकि थोड़ा जल्दी बन जाए। और ये आधी कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा होगा चीनी और ड्राई फ्रूट्स, जिसे मैं छोटे-छोटे टुकड़ों में काट ली हूँ, और ये क्रश किया हुआ नारियल। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ मैं पैन रख दी हूँ गर्म होने के लिए, और अब हमें डालना है इसमें घी। और घी मैं इसमें तीन से चार चम्मच करीब जितना डाली हूँ, तो आप अपने हिसाब से थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ये देखिए ठंडी की वजह से घी थोड़ा सा जम गया है, तो चम्मच से निकलने में दिक्कत भी हो रहा है। और घी अभी गर्म हो गया है, तो अब हम इसमें गाजर को डाल देंगे। और गाजर डालने के बाद हमें इसे अच्छे से भूनते रहना है, और हम इसे कम से कम दस से पंद्रह मिनट के लिए भूनेंगे ताकि गाजर अच्छे से भून जाए। और ये जब तक आधा हो जाएगा, दस पंद्रह मिनट भूनेंगे तो ये आधा हो जाएगा गाजर, तो हमें इसे अच्छे से भूनना है। और यहाँ पे देखिए अभी गाजर का कलर भी चेंज होने लगा है और इसका पानी भी सूख गया है गाजर का। और अब देखिए गाजर अच्छे से भून गया है और ये आधा भी हो गया है। तो अब हम डाल देंगे इसमें दूध। और दूध हमें एक साथ ही नहीं डालना है, दूध हम आधा आधा करके डालेंगे, क्योंकि दूध एक साथ डालेंगे तो कभी-कभी फट भी जाता है, तो इसलिए दूध को एक साथ ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करके डालें। और अब ज़्यादा दूध ना डाल के इसमें मावा भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं दूध को ही गाढ़ा करके रख ली थी, तो इसलिए मैं अब सिर्फ दूध ही डाली हूँ, मावा नहीं डाली हूँ। और अभी मैं सारा दूध डाल दी हूँ, तो अब हमें इसे अच्छे से इसे दूध को सुखाना है इसमें। ये देखिए दूध आधा सूख गया है और हमें ऐसे ही चलाते रहना है इसे ताकि नीचे से लगे ना। और अब हम डाल देंगे इसमें चीनी, ताकि चीनी भी अच्छे से पक जाए। और चीनी डालने के बाद हम कटे हुए ड्राई फ्रूट्स भी डाल देंगे।
और हमें सब डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेना है। हमें इसे लगातार चलाते रहना है क्योंकि चीनी डालने के बाद चिपकने का चांस ज़्यादा रहता है इसमें। और ये देखिए दूध यहाँ पे अच्छे से सूख गया है। तो अब हम डालेंगे इसमें एक चम्मच घी। लास्ट में घी डालने से इसमें कलर भी और अच्छा आ जाता है और टेस्ट भी बढ़ जाता है। तो लास्ट में ऊपर से थोड़ा सा घी ज़रूर डालें। और घी डालने के बाद हमें इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लेना है। और हम इसे थोड़ी देर के लिए और भूनेंगे। और ये देखिए, अब ये हलवा पूरी तरह से तैयार हो गया है। और यहाँ पे मैं लास्ट में डाल रही हूँ इसमें इलायची पाउडर। मैं तीन से चार इलायची ली थी और उसे कूट कूट करके और उसका अच्छा सा पाउडर बना ली थी और फिर डाली हूँ। और ये देखिए, हमारा गर्मा गर्म gajar ka halwa तैयार हो गया है। और ये gajar ka halwa, ये तो सबको पसंद आता है और ठंड में तो लोग इसे बहुत ही ज़्यादा बनाते हैं क्योंकि अभी ठंडी के मौसम में गाजर बहुत ही आसानी से मिल जाती है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोगों को हलवे की रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलेंगे एक अच्छे से रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।